जहिंद मित्रो बिहार पुलिस फायरमेन का फाइनल मिरिट आ चुका है आप लोगों का जो है नेक्स्ट प्रोसेस जो है योगदान से रिलिटेड होने वाला है मतलब कि योगदान होने वाला है योगदान का नोटीस जो है आपको आपके रिजल्ट के साथ ही दे दिया गया ह में योग दान वागे दान क्या होता नंकि न्या वॉर्ड है बहुत लोग लोगे नहीं जानते होंगे तो आजूम में वर्ल डीटेल में जानेंगे कि योग दान क्या होता है इसके बाल प्रोसेस, आपका बाकी आपको सब्सक्राइब करें तो देखने को मिलेगा चली विडियो को सुरू करते हैं वीडियो जो होगा थोड़ा सा लंबा हो सकता है पर बात करनी हैं लेकिन एक एक सब्द जो होगा आपके लिए इंप्रोटेंट होगा सबसे पहले यह जा लिए कि आपका योगेदान होगा कहा है तो योगेदान आपका पटना जो फायर अफीस का मुख्याले हैं वहीं पर योगेदान जिनरली देखने को मिला है अभी तक ल होगा उसी तरह से आपका भी डिस्टिक लॉट्मेंट का एक लिष्ट और आ जाएगा उसके थुरू जो है आपको आपके डिस्टिक में भेज दिया जाएगा और वहीं पर जो है आपका योगेदान होगा इसका भी नोटिस अगर होना होगा तो दो चार-पांदिन में इस इतनी सारी इंफोर्मेशन है आपको सबकुछ पता चल जाएगा घवड़ाने की जुरूवत में है सबकुछ सबको पता चल जाएगा और बाकी मैं तो हूं ही आपको बताने की ठीक है यह समझे कि युग्गिदान वाकई में होता क्या है इसमें क्या-क्या प्रोसेस होता है तो इसमें दखिए कुल दो-तीन प्रोसेस होता है यूगिदान में पहला प्रोसेस तो आपका document verification का होता है उसके बाद से जो होता है हाइट चेस्ट वेट आपका मेंशूर्मेंट होता है जस्ट फोर डाटा सिट मतलब एक डाटा सिट त्यार के जाता है उसके लिए आपका होता है उसके बाद से एक दो फॉर्म भी आपसे भरवाये जाते हैं ठीक है युग्दान के समय है तीन चार तरह की प्रक्रियाएं अब करें तो आईडी प्रूफ के लिए आपका अधारकार पेन कार कोई भी एक आईडी प्रूफ ले सकते हैं जो फोटो यूखत हो बतला ऑठ कबीकर बेस्ट है जेखते है और चेसे बात करें कोली फिकेरें संशनünd दोनो का आपका स्टिफिकेटत dw涛 नगता है लेग जान में मैं होता है झाल अ्पार फ्कवेट डियाखट अपता और आपका दॉकमेंज दंट सब्सक्राइब मुद्ध जब सft翹? वह आपका के ब Patriot Guard एंटर की दोकृत सब्सक्राइब यह स्कूल कॉलेज gü AF diangen Teλ li कर आप को बाहर करने वाला नहीं है है अगर मानलेटे कुछ दोख्मेंट्स डॉक्में बात करते हैं प्रूले की जो भी जी जब पर आपने इस्त्माल किया है उसको आपको लेके जाना लाश्ट में मैं आपको बताऊंगा कि कपका ही का सर्टिफिकेट जिनकी जोडूरत सब्सक्राइब जरूरी होता सब्सक्राइब आपक्ता के झाए आण तब लिए जरूरी होता है उसके पद भाद बहुत सारी एक पूचते हैं के स्काहां से आप तो इस इसाप से दुनी लिवास बन्वाइब लें जो है विवाहित है और बाकी एक सार्मय वाले हैं गुर्खा वाले हैं जुभी इंका सर्टिफिके डॉक्मेंट्स लगता हैं यह अपना डॉक्मेंट्स लेके जाए लोक्मिंट्स पर कोई इसों नहीं होने कितने लोगों का जो है अभी फाइनल मेरिट बन चुका है लगबख सबको नौपरी मिलेगी इसमें से एक के दो परसेंट ऐसे होंगे जिनको नौपरी नहीं मिल पाएगे जिसके बारे में हम लोग आगे चर्चा करेंगे ठीक है अब देखिए एक और बड़ा कंसर रहता है क किसरे डॉक्मेंट कब का ले जाए जब आप फॉर्म भरे होईएगा उस समय के यदि आपके पास डॉक्मेंट्स है तो उसको लेकर जा सकते हैं नया बनवालो नया बनवा के लिए कर जाओ कोई इसु नहीं है नया भी जो होता है एक ततकाल बनता है एक जो है थोड़ा सा स लेकर जा सकते हो ठीक है कोई बड़ी दिक्कत नहीं है मतलब कोई भी डॉक्मेंट्स आप नया बनवाओ या आपके पास पुराना वाला है जब आप फॉम भरेते उस समय वाला भी चैल जाएगा बस भाइलीड होना चाहिए हर सर्टिफिकेट का वैलीडेशन होता है अपन परइस आपका फॉर्म होता है अब देखें यह जब आपका हो जाएगा तो वहाँ पर आपसे और तक लिए में अपने दिख लिए वाला स्थाइर पर नाम राइट डाउन कर लिए इसपर जो भर वह जाता है तो खर अब देखा जाए गर ऑप और फोर रड़ाइब करना पूर पुलिस के सब नुट यह कि इसके बारे मैं दोग नेक्स्ट वीडिएो में चर्चा करेंगे दोडियो फ्रहा होने वाला है का है उसके बाद से आपका हाइट च्छेस्ट लड़कों का हाइट इस एक तियार किया जाता है और लड़कीओं का एक वेट में शिर होता है हाइट होगा ही और वेट होगा यह जो है डाटा सीख भरने के लिए मतलब कि आपका एक रिकॉर्ड त्यार कर जाता है उसको भरने के लिए सब दिया गया इसमें जो है कोई फेल लहीं हो बिहार पुलिस की बात करें 84 से 15 जो बिहार पुलिस की लिए अगर आपका हाइट एक चीज में शूर्मेंट किया जाता है यही तीन काम आपका होता है डॉक्मेंट वरिफिकेशन फिर से फॉर्म भरवाया जाएगा दोचा उसके बाद से हाइट चेस्ट यह सब वेट वगरा मेंशूर्मेंट किया जाता है ठीक और उसके बाद से जो है आपको डेट बताया जाता है एक बढ़ यहीं पर जो ही अपडेट है आपका यहां पर यहां पर यहां से या आपको नंबर वगरा सब कुछ मिल जाता है ठीक है अब बात करते रहें आपको सारी जनकारी उसी के माध्यम से मिलती रहती है बाती मैं तो हूं ही आपको समय समय कोई चीज के बारे में बताने के लिए इसके अलावा भी अगर आपके दिमान में कोई क्यों रहेगा तो उसके बारे में हम लोग भात करेंगे सब्सक्राइब करेंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा है और को परिषानी देखने तो दोस्तों मैं इम्मीद करता हूं कि आप लोग को एक उन्फॉर्मेटिव लगा होगा इसके अलावा भी अगर आपको दिमान में कोई कुछन क्यों चल रहा होगा या किसी अदर टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो उसको कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा ठीक है फिर मिलते हैं अगले को नेक्स्ट अब्रेट में जैहिंद बनने वाते हैं